नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 12 अगस्त 2023 के एडिटोरियल एनालिसिस और करंट अफेयर्स एनालिसिस में आपका स्वागत है। देखिए, एडिटोरियल में वैसे तो आज चार आर्टिकल छपे हैं, लेकिन केवल एक आर्टिकल काम का है। दूसरा आर्टिकल ये जो मणिपुर को लेके बीजेपी वर्सेस अपोजिशन की बहस चल रही है लोकसभा के अंदर, प्राइम मिनिस्टर मोदी जी से स्टेटमेंट मांगे जा रहे हैं, तो इस चीज को लेके तो पॉलिटिकली सेंसिटिव आर्टिकल है। दूसरा एक पर्टिकुलर आर्टिकल इकोनॉमिक ग्रोथ में सुब्रमण्यम स्वामी जी का है कि किस प्रकार से प्रीवियस प्राइम मिनिस्टर्स ने स्टेप लिए हैं, वो कैसे गलत कैसे सही, उसमें भी बहुत हद तक पॉलिटिसाइजेशन है और जो स्टैटिस्टिक्स दिए गए हैं वो एग्जाम्स पर्सपेक्टिव्स में तो कैसे भी काम के नहीं है। तो कुल मिला के काम का एग्जाम्स पर्सपेक्टिव से, नॉलेज पर्सपेक्टिव से एक ही आर्टिकल है और बहुत ज्यादा पॉलिटिकली सेंसिटिव आर्टिकल मैं डिस्कस करना अवॉइड करता हूं। रीजन बीइंग फिर वो डीमोनेटाइज करते हैं वीडियो को, उसके साथ साथ एड्स अप्रूव नहीं होते हैं और बड़ी प्रकार की प्रॉब्लम है, यूट्यूब के एल्गोरिथम वीडियोस को प्रमोट नहीं करती है। तो ओवरऑल सेंसिटिव और बहुत ज्यादा आप कह लो you know political articles avoid करने ही ठीक है। एक जो एडिटोरियल आर्टिकल मैं बहुत ज्यादा आपके साथ इंपॉर्टेंट डिस्कस करने वाला हूं वो ये है कि इक्वेडर के अंदर एक प्रेसिडेंशियल नॉमिनी फर्नांडो विलीवेंशियो की हत्या कर दी गई है। अब ये अपने आप में बड़ा ही ट्रिकी स्टेप है। ये दिखा रहा है कि इक्वेडर किस प्रकार से ऑर्गेनाइज्ड क्रिमिनल गैंग्स की पकड़ के अंदर जा रहा है। तो ये पर्टिकुलर टॉपिक डिस्कस करेंगे, अच्छा टॉपिक है, इससे इक्वेडर की पॉलिटिक्स के बारे में आपको पता चलेगा, इक्वेडर का नक्शा भी यहाँ पे देखेंगे। उसके साथ साथ करंट अफेयर्स के अंदर दोस्तों ब्रिटिश एरा क्रिमिनल लॉज को अमेंड किया जा रहा है, इसके बारे में मैंने एक शॉर्ट भी बनाया है आज। तो बेसिकली इंडियन पीनल कोड 1860 का, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड 1974 का और इंडियन एविडेंस एक्ट 1872 का, इनको रिप्लेस किया जा रहा है और उसके बजाय लाया जा रहा है भारतीय न्याय संहिता, दूसरा भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता और तीसरा भारतीय साक्ष्य सुरक्षा। तो बेसिकली यहाँ पे तीन एक्ट्स को बदला जा रहा है। इनको बदलने से लेके पॉलिटिक्स अभी के लिए तो standing committee on home affairs को बिल रेफर कर दिए गए हैं। एम के स्टालिन साहब यहाँ पे बोल रहे हैं इन बिल का नाम ही आपने हिंदी में रखा है, इसका मतलब आप हिंदी को दोष में इंपोज कर रहे हो। तो अलग अलग पॉलिटिकल प्लेयर्स अपने अपने हिसाब से इस पर्टिकुलर न्यूज को डेसिफर कर रहे हैं। तो एक ये पर्टिकुलर टॉपिक डिस्कस करेंगे। उसके साथ साथ लूना 25 चंद्रयान 3 को अफेक्ट नहीं करेगा, इसको लेके विनीत सर ने रिसेंटली एक शॉर्ट भी पब्लिश किया है। रशियन स्पेस एजेंसी यहाँ पे क्या कह रही है, इसरो कैसे रशियन स्पेस एजेंसी को कॉन्ग्रेचुलेट कर रही है, इसके बारे में बात करेंगे। प्लस दोस्तों जी ट्वेंटी में निगोशिएशन चल रहा है और चाइना यहाँ पे छोटी छोटी बातों को पकड़ के इंडिया के एफर्ट्स को सबवर्ट करने की कोशिश कर रहा है। जैसे वसुदेव कुटुंबकम जो जी ट्वेंटी का इस बार का थीम है, लोगो जो इस्तेमाल कर रही है India, one earth one family one future. अब इसको संस्कृत में ट्रांसलेट किया वसुदेव कुटुंबकम, तो चाइना को प्रॉब्लम है कि संस्कृत तो नॉन यूएन लैंग्वेज है, आप संस्कृत का इस्तेमाल कैसे कर सकते हो। तो इंडिया साफ साफ बोल रहा है कि भाई ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स में, समरी डॉक्यूमेंट्स में हम इंग्लिश वर्जन इस्तेमाल करते हैं, अपने रेफरेंस के लिए अगर हमने संस्कृत वर्जन इस्तेमाल कर लिया तो आपको क्या परेशानी है। फिर चाइना को और बहुत छोटी छोटी बातों से परेशानी है, जिसके बारे में लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। मतलब इंटरनेशनल अरेना में चाइना इंडिया के लिए काम करना मुश्किल करने की कोशिश कर रहा है हर पॉसिबल तरीके से।
उसके साथ साथ दूरदर्शन, जो पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टर प्रसार भारती के अंदर जो दूरदर्शन है, इसको थोड़ा रिवैम्प किया जा रहा है, नई प्रकार के प्रोग्राम लाए जा रहे हैं, ओटीटी प्लेटफॉर्म को लॉन्च करने की बात हो रही, इसको देखेंगे। और एक और Chinese military ship Colombo port पे डॉक कर रहा है। इस बात को लेकर क्या इंडिया ने अपोजिशन दिखाया, श्रीलंका का क्या स्टैंड है, श्रीलंका तो बोल रहे हैं कि इंडिया ने कोई अपोजिशन दिखाया नहीं है, क्या स्टैंडिंग ऑपरेटिंग प्रोसीजर है अगर किसी पर्टिकुलर पोर्ट पे कोई फॉरेन मिलिट्री वेसल डॉक करता है, ये सब चीजों के बारे में बात करेंगे। तो ब्रीफ समरी मैंने आज के एनालिसिस की आपको दे दी है, एक एक करके इसको हम लोग देखते हैं। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पर लाइक का बटन दोस्तों, Telegram ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लीजिए। Telegram ग्रुप में आपको लेक्चर की PDF ऑलरेडी अपलोडेड मिल चुकी है, वही लेक्चर की PDF आपको मेरी वेबसाइट www.harshitdwivedi.com पे और मेरी ऐप Harshit Dwivedi Education जो कि एंड्रॉइड आईओएस दोनों पे अवेलेबल है, वहां पे भी मिल जाएगी। तो भैया बिना टाइम वेस्ट किए शुरू कर देते हैं। कार्टेल पॉलिटिक्स हुआ क्या है, प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट है इक्वाडोर में, 11 दिन बाद वोटिंग शुरू होने वाली है और यहां पे प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट को असैसिनेट कर दिया जाता है। इससे पता चलता है कि इक्वाडोर में तो टॉप पॉलिटिशियंस भी सेफ नहीं है। एक बार के लिए अगर आप इक्वाडोर का नक्शा देखो दोस्तों मैप में, तो यहां पे आपको इक्वाडोर नजर आ रहा है, उसके ऊपर नॉर्थ में आपको कोलंबिया नजर आ रहा है और साउथ में पेरू नजर आ रहा है। इक्वाडोर एक लैंडलॉक कंट्री है नहीं, इसकी राजधानी है क्विटो। अब प्रॉब्लम दोस्तों यह है कि इक्वाडोर में ड्रग पेडलिंग बहुत तेजी से आगे बढ़ रही है। नॉर्थ में कोलंबिया, और कोलंबिया में एक समय पे हुआ करता था पाब्लो एस्कोबार, जिसको आप ये मेडलिन कार्टेल बोलते थे। उसके साथ साथ वहां पे एक काली कार्टेल चलता, देखिए यहाँ पे मेडलिन शहर दिखाया जा रहा था, तो उस मेडलिन शहर में बेस था पाब्लो एस्कोबार, यहीं से ऑपरेट करता था, इसलिए उसके गैंग को आप कह लो ये मेडलिन कार्टेल बोलते थे। यहाँ पे एक काली कार्टेल था, काली कार्टेल के जो लीडर्स थे वो पाब्लो एस्कोबार के दुश्मन थे, तो उसको काली कार्टेल बोलते थे। तो कोलंबिया तो हमेशा से ही ड्रग ट्रैफिकिंग का एक गढ़ रहा है और कोलंबिया में अब भी ड्रग ट्रैफिकिंग बढ़ रही है, पेरू में भी ड्रग ट्रैफिकिंग चालू है और इन दोनों के बीच में आता है इक्वाडोर। तो ये ड्रग ट्रैफिकिंग के साइंस इक्वाडोर में भी पहुंच रहे हैं और जो भी पॉलिटिशियन यहाँ पे इक्वाडोर में ड्रग ट्रैफिकिंग के अगेंस्ट बात करता है, ऑर्गेनाइज्ड क्राइम के अगेंस्ट बात करता है, उसको मार दिया जाता है, जैसे कि यहाँ पे मार दिया गया है किसको, फर्नांडो विलाविशियंसो को। ठीक है भाई, तो अब ये South American nation Ecuador convert हो रहा है as a hub of narco trafficking. Fernando Villavicencio former journalist थे, लॉ मेकर थे, one of the outspoken criticist थे किसके, नार्को पॉलिटिक्स के, मतलब नार्को का यानी कि ड्रग्स वगैरह का और ड्रग्स से रिलेटेड लोगों का पॉलिटिक्स में इंटरफेरेंस, इसके बिल्कुल अगेंस्ट बात करते थे कौन, फर्नांडो साहब। इलेक्शन कैंपेन चल रहा था और इलेक्शन कैंपेन में इनका सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट था कि ये गैंग वायलेंस को टैकल करेंगे, मैक्सिमम सिक्योरिटी प्रिजन बनाएंगे अमेज़न में जहां पे गैंग लीडर्स को जेल में बंद करके रखा जाएगा, ड्रग ट्रैफिकिंग और एंटी ड्रग कॉपरेशन बढ़ाएंगे यूएस के साथ, जो कोकेन के एक्सपोर्ट्स होना इक्वाडोर से इसको रोकेंगे, रूट आउट करेंगे करप्शन को गवर्नमेंट में, पुलिस में, जुडिशरी में। और इस चीज के लिए यहां पे खासा नाराज थे लोग इक्वाडोर के अंदर, खासकर ये जो क्रिमिनल्स हैं इससे, फर्नांडो से।
अच्छा, ये जो आपके फर्नांडो साहब थे, ये फेमस हुए थे आपके राफेल कोरिया की लीडरशिप के अंदर। राफेल कोरिया एक लेफ्टिस्ट लीडरशिप थे, तो एज एन अपोनेंट ये राफेल कोरिया के अगेंस्ट खड़े थे, तो उस समय पे काफी फेमस हो गए थे। लेकिन राफेल कोरिया जब इनके पीछे पड़ गए तब विली वेंस फर्नांडो को भागना पड़ गया। मतलब बेसिकली जब आप कह लो कोरिया ही है ना, ही वॉज द प्रेसिडेंट. आज की डेट में जो मिस्टर राफेल कोरिया है, ही इज इन एग्जाइल, उनको भी देश छोड़ के भागना पड़ा। सोचो एक देश के अंदर जब लीडर थे तब तो मजे में है, सब कुछ अपने हिसाब से चल रहा है, जब सरकार गई, निकले, अपोजिशन आया तो देश छोड़ के भागना तक पड़ रहा है। इससे बेटर तो इंडिया, इंडिया में कम से कम एक दूसरे को उल्टा सीधा बोलते तो हैं। तो मिस्टर राफेल कोरिया जब लीडर थे तब एज एन अपोजिशन की तरफ फर्नांडो बहुत तेजी से इक्वेडर की पॉलिटिक्स में ऊपर उठे थे, ठीक है। लेकिन बाद में गवर्नमेंट क्रैकडाउन हुआ तो कुछ समय के लिए फर्नांडो को भी देश छोड़ के भागना पड़ा। वो उस समय पे पेरू में उन्होंने असाइलम ले ली। फिर बाद में जब मिस्टर राफेल कोरिया की प्रेसिडेंसी खत्म हुई तब पेरू से वापस लौट के आए मिस्टर फर्नांडो, नेशनल असेंबली में इलेक्ट हुए और इन्होंने शुरुआत से ही अपने आप को ड्रग कार्टल्स का एनिमी बताया है। रिलेंटलेसली इन्होंने फाइट किया है ऑर्गेनाइज्ड क्राइम के अगेंस्ट और कहीं ना कहीं इसके चलते ऐसा बताया जा रहा है कि इनकी लाइफ इन्हें खोनी पड़ रही है। साफ साफ यहाँ पे निकल के आ रहा है प्राइमा फेसी क्रिमिनल गैंग्स ने इनको मारा है। छह कोलंबियन नेशनल्स को इस रिस्पेक्ट में you know arrest किया गया है। ऐसा बताया जा रहा है कि जिन लोगों ने उनको मारा है उनके drug carting drug trafficking cartels के साथ कनेक्शन है। इक्वेडर एक रिलेटिवली पीसफुल कंट्री है, एक करोड़ अस्सी लाख लोगों की 2017-18 तक की। आज की डेट में लैटिन अमेरिका में one of the most dangerous country बन के निकल के आई है इक्वेडर। एक तरफ कोलंबिया है, दूसरी तरफ पेरू है, नक्शा मैंने शुरू में दिखाया है। कोलंबिया पेरू दोनों ही मेजर प्रोड्यूसर्स है कोकीन के, और रिसेंटली इन दोनों ही कंट्रीज में जो वायलेंट क्राइम्स है with respect to drug cartels and cocaine trafficking ये बढ़ चुका है और इसका इंपैक्ट इक्वेडर में भी देखने को मिल रहा है। बड़े क्वांटिटी में इक्वेडर के थ्रू ड्रग्स भेजे जा रहे हैं नॉर्थ अमेरिका और यूरोप में, और इसलिए यूए ये जो यूएस के डीईए है, ड्रग एनफोर्समेंट एजेंसी, वो इन लैटिन अमेरिकन कंट्रीज में काफी एक्टिव रहती है। पाब्लो एस्कोबार को लेके जो नेटफ्लिक्स पे सीरीज बनी है उसमें डीईए का रोल दिखाया गया है। तो ऑब्वियस सी बात है डीईए केवल कोलंबिया पेरू में ही नहीं, इक्वेडोर में भी यहाँ पे एक्टिव है और यूएस यहाँ पे एंगेज करना चाह रहा था मिस्टर फर्नांडो के साथ ड्रग ट्रैफिकिंग खत्म करने में, लेकिन मिस्टर फर्नांडो को यहाँ पे खत्म कर दिया गया। 2019 से लेकर अब तक मर्डर्स चार गुने हो चुके हैं इक्वेडोर के अंदर, 4800 मर्डर्स रिपोर्ट हुए हैं 2022 में। दो इंटरनेशनल क्राइम ऑर्गेनाइजेशंस, एक मैक्सिकन कार्टेल और एक बाल्कन कार्टेल जिसको अल्बेनियन माफिया बोलते हैं, ये ऑपरेट कर रहे हैं इक्वेडर के अंदर। इन्होंने लोकल गैंग्स को हायर करके एक बड़ा ड्रग नेटवर्क बनाया, सप्लाई रूट्स के ऊपर कंट्रोल कर रहे हैं, कोई भी इनके रास्ते में आता है उसके खिलाफ गैंग वायलेंस होता है। पुलिस को, आर्मी को बहुत अच्छे खासे इन्होंने पैसे खिला रखे हैं, सरकार में बड़े बड़े मिनिस्टर्स को, लीडर्स को उन्होंने पैसे खिला रखे हैं और बिल्कुल इंप्यूनिटी से अपना काम कर रहे हैं। और ऑब्वियसली बात है जो इनके अगेंस्ट खड़ा होता है उसको मार देते हैं, जैसे यहाँ फर्नांडो जी को मार दिया गया। तो जो सरकार है प्रेसिडेंट गुइलर्मो लासो की, कंजर्वेटिव सरकार है, इनके ऊपर सीरियस एलिगेशंस हैं करप्शन के। ओके, ऐसा बताया कि कार्टल्स ने इस सरकार के पैरेलली एक नया सिस्टम बना रखा है और ओवरऑल उस सिस्टम का ही एक आउटकम देखने को मिल रहा है विलाविंशियो फर्नांडो के असैसिनेशन में। तो भैया इक्वेडर के पॉलिटिशियंस को यहां समझना पड़ेगा कि सरकार तुम्हारे हाथ में है, अगर तुम इन गैंग करने वाले लोगों को, ऑर्गेनाइज क्राइम के लोगों को सरकार चलाने दोगे, पूरा का पूरा एडमिनिस्ट्रेशन चलाने दोगे, तो तुम्हारी कोई क्रेडिबिलिटी रहेगी नहीं। जल्दी ही इक्वेडर एक फेल स्टेट बन जाएगा। किस प्रकार से विलाविंशियो की सिक्योरिटी को ब्रोक किया गया, परपेट्रेटर्स को यहाँ पे जस्टिस पे लाना जरूरी है। और इक्वेडर को एक चीज समझनी पड़ेगी कि उनको एक बहुत ही स्ट्रांग फाइट शुरू करनी पड़ेगी ऑर्गेनाइज क्राइम के अगेंस्ट, नहीं तो भैया लॉन्ग टर्म में ये क्रिमिनल गैंग्स ही डोमिनेट करेंगे, लीडर्स का कोई मतलब नहीं रहेगा। दोस्तों मेंटरशिप कोर्स अगर आप चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं, बहुत इफेक्टिव तरीके से मेंटरशिप कोर्स आपके लिए बनाया गया है। ओवरऑल नवंबर 2024 या फिर इनफैक्ट इसके बहुत बाद तक भी इस पर्टिकुलर कोर्स को मैं लाइव कर सकता हूं। काफ़ी सारी वीडियोस ऑलरेडी इस कोर्स पर अपलोड हो चुकी हैं, हंड्रेड्स की क्वांटिटी में, हंड्रेड्स की क्वांटिटी में कंटेंट अपलोडेड है। आप चाहें तो एक बार इन वीडियोस को चेकआउट कर सकते हैं, आपको काफ़ी कुछ यहाँ पे सीखने को मिलेगा। चलिए करंट अफेयर्स की न्यूज़ पे आते हैं दोस्तों। यहाँ पे करंट अफेयर्स में पहली न्यूज़ भैया, overhaul British era criminal laws, IPC 1860, criminal procedure code 1974, evidence act 1872 को यहाँ पे अमेंड की जा रहा है। मतलब अमेंड क्या, पूरी की पूरा रिप्लेस ही किया जा रहा है। इंडियन पीनल कोड की जगह आ रहा है भारतीय न्याय संहिता, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड की जगह आ रहा है भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता और इंडियन एविडेंस एक्ट की जगह आ रहा है भारतीय साक्ष्य संहिता। ठीक है ना भाई। तो union minister, home minister Amit Shah ji ने इंट्रोड्यूस किया इन तीन बिल्स को लोकसभा में, और पुराने तीन आईपीसी, इंडियन एविडेंस एक्ट और क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, इनको यहां पे हटाया जा रहा है। ठीक है, तो बेसिकली ऐसा बताया जा रहा है प्रिलिमिनरी कि भारतीय जो न्याय संहिता है, तो ये जो भारतीय न्याय संहिता बिल है 2023 का, जो कि इंडियन पीनल कोड को रिप्लेस करेगा, ये प्रिस्क्राइब करता है capital punishment as the maximum sentence for mob lynching. तो मॉब लिंचिंग में अगर आप इन्वॉल्व हो तो आपको कैपिटल पनिशमेंट, मौत की सजा भी दी जा सकती है। उसके साथ साथ यहाँ पे 10 साल का इंप्रिजनमेंट है अगर सेक्सुअल इंटरकोर्स होता है वुमेन के साथ on the false promise of marriage. कि ओवरऑल एक इंडिविजुअल ने एक वुमेन से बोला कि मैं तुमसे शादी करूंगा, सेक्सुअल रिलेशन साबित किए, बाद में मना कर दिया, तो ये एक क्रिमिनल ऑफेंस होगा, 10 साल की जेल की सजा है। फिर अगला, the bill however states that sexual intercourse by man with his own wife, the wife not being under 18 years of age is not rape. तो भैया भले ही मैरिटल रेप को हाई कोर्ट्स के द्वारा एक्चुअली में एक रेप माना जाए, मतलब overall sexual relation between husband and wife, लेकिन ओवरऑल इस पर्टिकुलर बिल में मैरिटल रेप को रेप की कैटेगरी में नहीं रखा जा रहा है। सेडिशन के रिस्पेक्ट में जो लॉ है उसको रिपील करने की बात की जा रही है, लेकिन ये जो पर्टिकुलर बिल है that for the first time defines terrorism and offenses such as separatism, armed rebellion against the government, challenging the sovereignty of the country, which were earlier mentioned under different provisions of law. जैसे कि for example different provisions of law कैसे हो गया, जैसे मीजा एक्ट आया था, maintenance of internal security act, okay.
फिर एक यूएपीए है, अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट। तो टेररिज्म से रिलेटेड कानून इस स्पेशल प्रोविजंस में है जो एक अलग से स्टैट्यूटरी एक्ट के थ्रू पास किया गया है। हमारे इंडियन पीनल कोड में, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड में सीधे सीधे टेररिज्म से रिलेटेड जो ऑफेंसेस हैं उनको मेंशन नहीं करके रखा गया, और वो बहुत ऑब्वियस है। इंडियन पीनल कोड 1860 में बना था, उस समय पे इस टेररिज्म जैसी चीजें नहीं थी। वो अलग बात है कि ब्रिटिश सरकार इंडियंस को टेररिस्ट बोलती थी, but that was totally a different context. आज की डेट में कंटेक्स्ट काफी बदल चुका है। तो separatism, armed rebellion against the government, challenging the sovereignty of the country, इसको स्पेसिफिकली इन बिल्स में इंट्रोड्यूस किया जाएगा। ये बिल 313 अमेंडमेंट्स प्रपोज करते हैं that will revolutionary change the criminal justice system. ठीक है भाई, तो ऑब्वियस ही बात है इस प्रकार के बिलों को इंप्लीमेंट करने में समय लगने वाला है। अभी तो जो स्टैंडिंग कमेटी है होम अफेयर्स की, उसको बिल रेफर कर दिया गया है। आप समझ लीजिए कि कई मतलब छह कम से कम कई महीनों तक तो डिस्कशन चलेगा ही स्टैंडिंग कमेटी में इन बिल को लेके। फिर बहुत सारे अमेंडमेंट्स यहाँ पे प्रपोज होंगे, अपोजिशन पार्टीज काफी बवाल करने वाली हैं, फिर कहीं जाके ये कानून प्ले में आएंगे। फिर भारतीय न्याय संहिता 2023, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता बिल 2023, भारतीय साक्ष्य 2030, ये आईपीसी, सीआरपीसी और एविडेंस एक्ट को रिस्पेक्टिवली अमेंड कर रहे हैं। ये तो बात आपको देखिए समझ में आ गई। एविडेंस एक्ट तो आप जानते हैं ना क्या है। ये देखिए इंडियन एविडेंस एक्ट में वो तरीका बताया गया है जिस प्रकार से एविडेंस को इकट्ठा किया जाएगा और ग्राउंड लेवल पे ओवरऑल एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल के अगेंस्ट यूज किया जाएगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ, आप मान लीजिए जीएसटी डिपार्टमेंट में काम करते हो या फिर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में काम करते हो, और ओवरऑल इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में आपको यह नजर आया कि कोई पर्टिकुलर इंडिविजुअल कॉर्पोरेट टैक्स की चोरी कर रहा है, उसने मान लीजिए 50 करोड़ रुपए टैक्स की चोरी की है, तो अब आप उसके यहाँ पे सर्च करने जाओगे उसके डॉक्यूमेंट्स वगैरह खंगालने के लिए। जब आप उसके डॉक्यूमेंट्स वगैरह खंगालोगे और बाद में उस सर्च का पंचनामा बनाओगे तो उस पंचनामे के अंदर उस पर्टिकुलर इंडिविजुअल से ये लिखवाओगे कि हाँ भाई आपने ओवरऑल ये डॉक्यूमेंट्स हमको हैंडओवर किए हैं और ये डॉक्यूमेंट फला फला provision of the evidence act के अंदर आपके अगेंस्ट कोर्ट ऑफ लॉ में इस्तेमाल किए जा सकते हैं। तो अलग अलग, चाहे क्राइम हो, चाहे सिविल क्राइम हो, क्रिमिनल क्राइम हो, हर जगह पे ओवरऑल इंडियन एविडेंस एक्ट के कानूनों के हिसाब से ही ओवरऑल ये लिखा हुआ है कि एविडेंसेस को रियल एविडेंस कब माना जाएगा, क्या एविडेंस को जुटाने का तरीका है, क्या यूज करने का तरीका है। अब तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर बीजेपी के जो नए बिल लाए गए हैं आईपीसी, सीआरपीसी और ओवरऑल एविडेंस एक्ट को बदलने के लिए, उनको रिप्लेस करने के लिए, इसको लिंग्विस्टिक इंपीरियलिज्म बोल रहे हैं। मतलब बिल के जो प्रोविजंस है उस पर यहाँ पे बहस नहीं है स्टालिन साहब की। स्टालिन साहब बोल रहे हैं कि हिंदी इंपोज करने की कोशिश की जा रही है। क्यों? क्योंकि भैया ओवरऑल इन बिल के जो नाम है वो हिंदी में है। भारतीय न्याय संहिता, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता, भारतीय साक्ष्य, ठीक है, तो ये जो बिल्स हैं ये नाम हिंदी में दिए गए हैं। अब आईपीसी, सीआरपीसी और ओवरऑल ये जो इंडियन एविडेंस एक्ट है ये भाई पूरे इंडिया को करेगा रिप्रेजेंट, जो इसके बजाय जो एक्ट आएंगे उनका नाम आप हिंदी में कैसे दे सकते हो, ये बोल रहे हैं स्टालिन साहब। तो ऑब्वियस ही बात है दोस्तों, देखिए जब भी सरकार ओवरऑल इन हिंदी बिल्स को निकालेगी, ये सिर्फ हिंदी में नहीं रहेंगे, इनका एक इंग्लिश ट्रांसलेशन भी आएगा, तो वहाँ पे उनका इंग्लिश नाम भी आएगा। अब लोकसभा में हिंदी नाम से बिलों को उतार दिया तो इसमें इतना बवाल करने वाली बात नहीं है, लेकिन ठीक है भाई, ओवरऑल हर जगह पे इंडिया के अंदर इतनी डाइवर्सिटी है ना कि ओवरऑल किसी भी पर्टिकुलर मुद्दे के ऊपर पॉलिटिक्स हो सकती है। तो यूनियन होम मिनिस्टर साहब ने जो पर्टिकुलर बिल्स को लोकसभा में उतारा है, इससे तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर एम के स्टालिन साहब नाराज हो रहे हैं और उसको बोल रहे हैं लिंग्विस्टिक इंपीरियलिज्म, यहाँ पे इंपोज की जा रही है हिंदी पूरे देश के ऊपर। ये तो बहुत अजीब सा मेरे को यहाँ पे इनका इल्जाम लग रहा है, बट चलिए ठीक है, इंडिया के अंदर कोई कुछ भी बोल सकता है। तो recolonisation in the name of decolonisation, ये बड़ा अच्छा ही अंग्रेजी का स्टेटमेंट यहाँ पे आप कह लो स्टालिन साहब ने दिया है। स्टालिन साहब की जो डीएमके पार्टी है उसको बीजेपी से बहुत जबरदस्ती चैलेंज मिल रहा है। तमिलनाडु की पॉलिटिक्स के अंदर बीजेपी एक्टिव एंट्री मारने की कोशिश कर रही है और ऑब्वियस सी बात है आगे आने वाले समय में स्टालिन साहब को लगता है कि प्रॉब्लम हो सकती है। तो अब इस बात को लेके हिंदी से रिलेटेड कोई भी इनिशिएटिव होता है अगर केंद्र की सरकार, तो तमिलनाडु के जो मिनिस्टर्स हैं और जो चीफ मिनिस्टर हैं वो चिल्ला चिल्ला के बोलने लगते हैं कि हिंदी को हमारे ऊपर इंपोज किया जा रहा है, हम बहुत लंबे समय से एंटी हिंदी एजिटेशन कर रहे हैं, हम आगे भी एंटी हिंदी एजिटेशन करते रहेंगे, ठीक है, हिंदी हमारे ऊपर आप इंपोज नहीं कर सकते। ये सारी बातें यहाँ पे चल रही हैं। जो पी विल्सन साहब हैं, राज्यसभा मेंबर हैं डीएमके के, वो बोल रहे हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है, नए बिलों का नाम हिंदी में कैसे आ सकता है, क्या होम मिनिस्टर अमित शाह साहब को नहीं पता है कि आर्टिकल 348 में कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है कि बिल और एक्ट इंग्लिश में आने चाहिए। तो ऑब्वियस सी बात है दोस्तों, यहाँ पे ये पर्टिकुलर एक्ट्स इंग्लिश ट्रांसलेशन भी इनका आएगा ही आएगा, उसकी इंग्लिश हेडिंग भी आएगी आएगी, बस हिंदी नाम के साथ उसको पार्लियामेंट में इंट्रोड्यूस कर दिया तो ये खासा बवाल मच गया। फिर आगे Luna 25 will not affect Chandrayaan space agency. देखिए क्या है कि इस समय पे रशिया की जो स्पेस एजेंसी है रॉसकॉस्मोस, उसने इसरो के साथ यहाँ पे कंपटीशन छोड़ दिया है। कंपटीशन ये है कि भैया मून के साउथ पोल पे पहले सॉफ्ट लैंडिंग कौन करने वाला है। तो Russian space agency Roscosmos Luna 25 उन्होंने फ्राइडे को लॉन्च किया और बोला है कि भाई इनकी लैंडिंग भी मून के होगी और कब होगी, 23 अगस्त को होगी और 23 ही अगस्त को चंद्रयान भी लैंड होगा। और रशिया की जो रॉसकॉस्मोस उसने बड़े अर्जेंट बेसिस पे अपना ये लूना 25 भेजा है। तो ये बट ऑब्वियस है कि रशिया की स्पेस एजेंसी यहाँ पे चंद्रयान 3 के साथ कंपटीशन कर रही है और इस बात से इंडिया को या इसरो को कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। इनफैक्ट इसरो का अगर आप स्टेटमेंट देखोगे तो इसरो ने ऑफिशियली कॉन्ग्रेचुलेट किया है और बेस्ट विशेस दी है रशिया की स्पेस एजेंसी रॉसकॉस्मोस को। तो देखिए क्या बोला गया यहाँ पे कि भाई ISRO on Friday congratulated Russian space agency Roscosmos for the successful launch of its mission Luna 25। ठीक है, तो यहाँ पर रशिया भी 23 अगस्त को पहले सॉफ्ट लैंडिंग करा के दुनिया की पहली कंट्री बनने वाला है, बनना चाहता है अपने मून प्रोजेक्ट, मतलब south pole of the moon पे चीजों को लैंड करा के, अपने ये कह लो लूना 25 को लैंड करा के, और इंडिया भी यहाँ पे बनना चाह रहा है। अब कौन यहाँ पे सक्सेसफुल होगा, कौन सक्सेसफुल नहीं होगा, ये देखिए अलग बात है। रशिया ने अपना ये जो प्रोजेक्ट लॉन्च किया ये फ्राइडे लॉन्च किया, मतलब आज अगर मैं सैटरडे को इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूं तो ये कल लॉन्च हुआ है, यानी 11 अगस्त को। इंडिया इस चीज को लॉन्च कर चुका है पहले ही 14 जुलाई को।
ठीक है, तो ओवरऑल रशिया एक अर्जेंट बेसिस पे मून के साउथ पोल पे लूना 25 को पहचानने की कोशिश कर रहा है। कौन पहचान पाता है, कौन सक्सेसफुल हो पाता है यहाँ पे, वो एक अलग चीज है। अच्छा, एक और चीज यहाँ पे बताई जा रही है, ओवरऑल स्पेस कॉपरेशन में इंडिया की इसरो और रशिया की रॉसकॉस्मोस का पार्टिसिपेशन। तो Russian side is open to cooperation on the participation of the Indian side in implementing the project of international science lunar station. देखिए, इंटरनेशनल साइंस लूनार स्टेशन लगाया जा रहा है, एक स्पेस स्टेशन मून पे खोलने की कोशिश की जा रही है और इसको अभी के लिए इंप्लीमेंट कर रहे हैं दो लोग, रशिया और चाइना। अब रशिया चाहता है कि इंडिया भी इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट में इन्वॉल्व हो जाए। चाइना ऑब्वियसली बात ये चाहेगा नहीं, और चाइना अगर इंडिया को इन्वॉल्व करेगा तो इंडिया को एक जूनियर पार्टनर बना के रखेगा, क्योंकि इंडिया कभी भी एक्सेप्ट नहीं करेगा। भले ही चाइना स्पेस रेस में इंडिया से आगे है, बट नो डाउट इंडिया भी बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है, इतना पीछे भी नहीं है। Let's see उसमें क्या निकल के आता है। तो लूना 25 की लैंडिंग डेट भी 23 अगस्त है, आपके इसरो की चंद्रयान 3 की भी लैंडिंग डेट 23 अगस्त है। Let's see कौन सक्सेसफुल होता है, कौन पहले। हम तो यही कोशिश करेंगे और यही चाहेंगे कि इसरो का चंद्रयान 3 इंडिया को पहली कंट्री बना दे मून पे साउथ लैंडिंग करने वाला। फिर भैया चाइना और इंडिया के जी ट्वेंटी निगोशिएटर्स के बीच में भारी बहस चल रही है पिछले कुछ हफ्तों से। चाइना को इंडिया से बतेरी परेशानी है, उनको हमेशा से परेशानियां रही हैं, अब भी परेशानी है। आप हेडिंग से समझ सकते हैं कि वसुधैव कुटुंबकम का नाम से चाइना ऑब्जेक्ट कर रहा है। तो भैया इंडिया ने वसुधैव कुटुंबकम को इस्तेमाल किया एज द हिंदी या फिर कह लीजिए Sanskrit version of one earth one family one future. ठीक है, जी ट्वेंटी का जो लोगो है उस लोगो में one earth one family one future ये लिखा हुआ है, अंग्रेजी में लिखा हुआ है। अब इसके साथ साथ इसका संस्कृत वर्जन भी लिखा हुआ है वसुधैव कुटुंबकम। तो चाइना ये बकवास कर रहा है कि ये संस्कृत में वसुधैव कुटुंबकम आप लोगों के साथ कैसे लिख सकते हो, आप नहीं लिख सकते हो। संस्कृत को एक नॉन यूनाइटेड नेशंस लैंग्वेज है, तो संस्कृत को इस पर्टिकुलर लोगों में इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। और चाइना, और सबसे खास बात दोस्तों ये कि जी ट्वेंटी के बाकी मेंबर्स यहाँ पे अपोजिशन नहीं कर रहे। रशिया यूक्रेन वॉर को लेके जरूर रशिया यहाँ पे अपोजिशन कर रहा है, बट लोगों में वसुधैव कुटुंबकम लिखा हुआ है, इससे रशिया को कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट चाइना को इंडिया के साथ कुछ ज्यादा ही प्यार है, इंटरनेशनल एरिनाज में इंडिया को नीचा दिखाने में चाइना को काफी मजा आता है। कुछ और चीजें जिस बात को लेके चाइना को ऑब्जेक्शन है, इंडिया ने यूनाइटेड नेशंस का जो जी ट्वेंटी का समिट हो रहा है, इस जी ट्वेंटी के समिट के अंदर कुछ और नए इनोवेशंस किए, जैसे कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने प्रमोशन ऑफ मिलेट्स को लेके कुछ भाषण दिए, लाइफस्टाइल फॉर एनवायरमेंट इनिशिएटिव को लॉन्च किया, प्रपोज किया, फिर जेंडर लेड डेवलपमेंट के नाम को, के फ्रेज को प्रधानमंत्री मोदी जी ने इस्तेमाल किया है। अब चाइना बोल रहा है कि ये सब चीजें इंडिया नहीं कर सकता, लाइफस्टाइल फॉर एनवायरनमेंट ये आप अपने हिसाब से लोगों नहीं दे सकते, आप अपने हिसाब से थीम नहीं दे सकते, जेंडर लेड डेवलपमेंट इस प्रकार के शब्दों का आप इस्तेमाल नहीं कर सकते, ये सब चाइना यहाँ पे बोल रहा है। ये सब यूएन एग्रीड जो लैंग्वेज है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल की, उसके अगेंस्ट जाता है, उसके हिसाब से नहीं है। तो चाइना पिछले कुछ हफ्तों से इंडियन निगोशिएटर्स और जी ट्वेंटी की निगोशिएशंस में इंडिया के लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। पिछले कुछ हफ्तों में चाइनीज डेलीगेशन और इंडियन डेलीगेशन के बीच में खासा बहस हो रही है इन सारे लैंग्वेज के इस्तेमाल को लेके और वसुधैव कुटुंबकम के इस्तेमाल को लेके। ठीक है, आगे चलते हैं, क्या निकल के आता है वो तो भाई देखो आगे आने वाले समय में पता चलेगा। हमारे जो निगोशिएटर्स हैं वो भी फुल्ली कॉम्पिटेंट है, लेट्स सी वो क्या आउटकम निकालते हैं। फिर Doordarshan all set for a makeover with fresh programs, regional and OTT focus. तो public service broadcaster Prasar Bharati, it is all set for a revamp of its television channel starting this Independence Day. तो भैया दूरदर्शन के लोगों के अंदर नई जान झोंक दी गई है, इसके कलर्स में थोड़ा ल्यूसेंट ब्लेंड लेके आया गया है। ओवरऑल कुछ फ्रेश प्रोग्राम्स हैं, wide range of fresh programs को यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया जा रहा है। देखिए अगर आप बोलो इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेशन से पहले प्रसार भारती संस्कृत वर्जन लॉन्च कर रही है पॉपुलर पैट्रियोटिक सॉन्ग हम जिएंगे और मरेंगे ए वतन तेरे लिए का। सुभाष घई डायरेक्टर जो फिल्म थी ना कर्मा, उस कर्मा में ये गाना था। अब इस पर्टिकुलर गाने का संस्कृत वर्जन प्रसार भारती द्वारा लाया जा रहा है। फिर अगर आप देखो तो इंडिपेंडेंस डे पे अक्षय कुमार की केसरी और सनी देओल की गदर, इन सब चीजों को यहाँ पे दिखाया जाएगा। तो कुछ नए प्रोग्राम, कुछ मूवीज का ब्रॉडकास्ट यहाँ पे इंडिपेंडेंस से रिलेटेड, नेशनल एस्पिरेशन से रिलेटेड, यहाँ पे मतलब कुल मिला के यहाँ पे दूरदर्शन को रीवैम्प किया जा रहा है। दूरदर्शन जिसको एक मोनोटोनस, एक बोरिंग चैनल की तरह देखा जा रहा है, इसको एक नई झलक दी जा रही है। फिर ओवरऑल मिस्टर घई का जो डेली शो था जानकी, इसको भी स्क्रीन किया जाएगा डीडी नेशनल के ऊपर। फीमेल एम्पावरमेंट से रिलेटेड प्रोग्राम्स दिखाए जाएंगे। Indian born American astronaut Kalpana Chawla की यहाँ पे स्टोरी दिखाई जाएगी। इसका नाम होगा सीरियल का जहां चांद रहता है। फिर कुछ वाइड रेंज ऑफ चेंजेस किए जा रहे हैं डीडी चैनल्स में, ठीक है ना भाई। यहाँ पे नए एलिमेंट्स को इनकॉर्पोरेट किया जा रहा है मॉर्निंग शो में। और जो बेसिकली डीडी नेशनल है उसने यहाँ पे बॉलीवुड सेलिब्रिटी शिल्पा शेट्टी के साथ मिलकर योगा एंड फिटनेस का एक प्रोग्राम भी शुरू कर रहे हैं फ्राइडे को, हर दिन सुबह सात बजे, ठीक है। तो ये सब चीज़ें ओवरऑल यहाँ पे चालू है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को लेवरेज करके अपनी डिजिटल मीडिया टीम को स्ट्रेंथन किया जा रहा है। प्रसार भारती ने रिसेंटली 2513.61 करोड़ भी यहाँ पे you know allocate किए हैं 2025-26 तक दूरदर्शन को अपग्रेड करने के लिए। सुनने में आ रहा है कि प्रसार भारती और दूरदर्शन अपना खुद का एक ओटीटी प्लेटफॉर्म भी लॉन्च करेंगे। तो बहुत सारे यहाँ पे इनिशिएटिव्स लेके आए जा रहे हैं दूरदर्शन को रिवैम्प करने के लिए प्रसार भारती की लीडरशिप के अंदर। फिर अगला, एक चाइनीज मिलिट्री शिप कोलंबो पहुंचा है फॉर्मल विजिट के लिए। ओके, ओवरऑल इस पर्टिकुलर शिप का नाम है हाई यांग चौबीस हाओ। ओके, श्रीलंकन नेवी ने यहाँ पे स्टेटमेंट दिया है कि ये एक फॉर्मल विजिट है। 129 मीटर लॉन्ग शिप यहाँ पे पहुंचा है कोलंबो के पोर्ट पे। अब बीच में कुछ ऐसी भी न्यूज निकल के आ रही थी इंटरनेशनली कि इंडिया ने इस पर्टिकुलर विजिट के अगेंस्ट ऑब्जेक्शन शो किया है।
लेकिन उसके बाद भी चाइनीज वेसल यहाँ पे पहुंच गया है। जब इंडिया की जो एम्बेसी है कोलंबो के अंदर, उससे सवाल पूछे गए, कोई जवाब मिला नहीं। जब श्रीलंका से सवाल पूछे गए कि क्या भाई इंडिया ने किसी प्रकार का रेजिस्टेंस शो किया है, तो भैया श्रीलंका के ऑफिशियल्स ने बोला कि नहीं भाई, इंडिया को पूरी तरीके से पता है वेसल की विजिट के बारे में और इंडिया ने इसके अगेंस्ट कोई भी कंसर्न एक्सप्रेस नहीं किया है। इंडिया श्रीलंका आपस में एक ही पेज पे हैं। देखिए ये सारी बातें इतनी ज्यादा यहाँ पे क्यों हो रही हैं। पिछले साल की अगर आपको याद हो, 16 अगस्त 2022 चाइना की जो सैटेलाइट ट्रैकिंग वेसल थी युआन वांग 5, ये पहुंची थी हम्बनटोटा पोर्ट पे और इंडिया यूएस ने कंसर्न्स दिखाए थे। इंडिया ने बहुत ज्यादा अपोजिशन किया था, तो शुरू में तो श्रीलंका ने मना कर दिया हम शिप को डॉक नहीं होने देंगे, लेकिन बाद में चाइना ने जबरदस्ती शिप को डॉक करवा दिया। तो कुल मिला के उस समय पे श्रीलंका एक वॉर, एक इनडायरेक्ट हार्ड लाइन पावर को दिखाने का एक प्लेटफॉर्म बन गया था और कहीं ना कहीं उसमें चाइना जीत गया था। रीजन भी कि इंडिया का जो कंटेंशन था श्रीलंका ने माना नहीं और ओवरऑल युआन वांग 5 चाइना के, सॉरी श्रीलंका के पोर्ट पे डॉक हुआ। इस साल भी ये जो हाई यांग 24 हाउ आया है, जिसमें इनडायरेक्टली बहुत सारे लोग ये बोल रहे थे कि इंडियन नेवी ने ऑब्जेक्शन दिखाया है, बट श्रीलंका बोल रहा है कि इंडियन नेवी ने कोई भी ऑब्जेक्शन नहीं दिखाया और फाइनली ये वेसल पहुंच गया है कहाँ पे, श्रीलंका के पोर्ट पे। श्रीलंका की इकोनॉमिक हालत बहुत खराब है, बिल्कुल भिखमरी, गरीब भीख मांगती हुई कंट्री है, तो ये चाइना को क्या ही मना करेंगे किसी भी मिलिट्री वेसल को डॉक करने से पहले। तो एक छोटी सी न्यूज़ है। तो यहाँ पे एनालिसिस खत्म करता हूँ। आज ज़्यादा कुछ डिस्कस करने के लिए था नहीं दोस्तों न्यूज़पेपर में, तो कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स ही मैंने डिस्कस किया। एडिटोरियल भी काफ़ी बकवास थे, आपके लोग पॉलिटिकल ज़्यादा थे, काम भर की न्यूज़ मैंने डिस्कस कर ली। Thank you for watching friends. Video को लाइक और शेयर कर दीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा लोग सर चाहें तो आप मेंटरशिप कोर्स को चेकआउट कर सकते हैं।